लाइट ऑफ लाइफ, जिंदगी की रोशनी सेवकाई। वक्ता कौन है? Dr Mallika Samuel, जो चेन्नई के विख्यात कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में सीनियर कंसल्टेंट, ऑब्स्टेट्रिशियन और गायनेकोलॉजिस्ट हैं। इन्हें गायनेकोलॉजी के क्षेत्र में 24 साल का अनुभव है। इन्होंने क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज वेल्लूर से एमबीबीएस की पढ़ाई की और पोस्ट ग्रेजुएशन की पढ़ाई आयरलैंड के डबलिन यूनिवर्सिटी के रुटांडा हॉस्पिटल से की है। ये विशेषज्ञ हैं high risk obstetrics, laparoscopy surgery और इनफर्टिलिटी में। ये अपने चर्च में स्तुति आराधना में अगुवाई करती हैं और साथ ही ये वहां प्रचारक भी हैं। इन्होंने अपना बचपन दिल्ली और जयपुर में बिताया है। गायनेकोलॉजिस्ट के रूप में इन्होंने पश्चिम बंगाल और आसाम में इनफर्टिलिटी क्लिनिक चलाए हैं, जिस कारण इन्हें हमारे देश के उत्तरी भाग में रहने वाले भाइयों और बहनों को सुसमाचार प्रचार करने की गहरी इच्छा दी।
Jai Masih ki.
जय मसीह की।
What a great thing it is to come into God's presence today.
और आज के दिन परमेश्वर की उपस्थिति में जो हम आते हैं उसमें कितनी आनंद की बात है।
How good it is to study the Word of God.
परमेश्वर के वचन को पढ़ने में कितना ही आनंद ही आनंद है।
I trust that what we learn every week,
जो हर हफ्ते हम सीखते हैं, मैं विश्वास करती हूँ
ki we would be using this in our daily life.
कि हम हमारे प्रतिदिन के जीवन में अपनाएंगे।
You know, today we're gonna learn about Paul on his journey to Damascus.
और आज के दिन पौलुस, अ, की यात्रा जो damascus तक गई है उसके बारे में हम देखने वाले हैं।
You know, I'm amazed at the life of Paul,
पौलुस के इस जीवन को देखकर मैं आश्चर्य हो गई हूँ,
especially his journey to Damascus.
विशेष करके उनकी जो यात्रा damascus तक थी।
Paul, a learned man
पौलुस एक बहुत अच्छे सीखे हुए जन हैं।
who followed his heart in whatever he did.
उन्होंने जो कुछ भी किया है अपने पूरे दिल से किया है।
Paul, a scholar
Paul एक बहुत बड़े पंडित माना जाता था
who learned the best from the best of the professors,
और बहुत महान लोगों से उसने बहुत कुछ महान कार्यों को सीख कर रखा है, जैसे गमाली की जो शिक्षा है अपने बचपना से ही उन्होंने सीखा है।
like Gamaliel, from an early age. Paul, a Pharisee, a man whose heart was rooted in the temple of Jerusalem.
Paul एक फरीसी था। वह वह व्यक्ति था जो यरूशलेम के उस मंदिर में उसका मन लगा हुआ था।
Paul, a man who believed
और पौलुस वह मनुष्य था जो विश्वास में लगा हुआ था
that salvation came only to the Jews.
कि ये जो उद्धार है केवल यहूदी लोगों को ही मिला है।
But you know, even this Paul,
लेकिन आप लोग जान लीजिए, ये जो पौलुस है
even he
वह भी जो है
began to feel the earth shift beneath his feet.
विश्वास उसने ये किया कि उसके चरणों के नीचे सारा जो जगत है वह हिला हुआ है।
During the time of April in AD 30,
और एडी थर्टी में अप्रैल के महीने की बात है,
Jesus had been crucified.
यीशु मसीह को जो है क्रूस पर लटकाया गया
And with this, things began to change.
और इन सब के बाद में जो है, अ, हर एक के कार्यों में बदलाव आने लगा
The people of the way seemed to be filled with power that could not be explained.
और मसीह के लोगों के जीवन में ऐसे बातें हुए जो हम समझ नहीं सके
They increased in number,
और उनकी गिनतियां दिन बर दिन बढ़ती गई
and no amount of persecution could actually contain them.
और किसी तरह का सताव जो है उनको रोक नहीं सका।
In Jesus' name, men and women were healed of their diseases.
यीशु मसीह के नाम से स्त्री और पुरुष उनको अपनी बीमारियों से चंगाई मिली।
The blind began to see.
अंधे देखने लगे,
The dead began to come to life.
जो मरे हुए थे वे जीवित हुए
The deaf began to hear.
और जो जिनको सुनाई नहीं पड़ा उनको सुनाई देने लगे।
Victories were seen in the name of Jesus.
यीशु मसीह के नाम से पूरा जय उनको मिला।
What is going on?
और यहां पर क्या हो रहा है?
The teaching of the way
और यहां पर मसीह के लोगों की जो शिक्षा है
minimized the importance, they made the importance of the temple much less.
और उनका, उनके अंदर जो यानी परमेश्वर के मंदिर का जो अभिप्राय था वह कम होने लगा
They taught of God living in the heart of man.
और एक मनुष्य के अंदर जो परमेश्वर है उसके बारे में वे सिखाने लगे।
The body of the man where God dwelt, that was now the temple.
और यहां पर जो है एक मनुष्य उसके दिल के अंदर जो परमेश्वर रहता है उसको वे बताने लगे
His soul and spirit was God's sanctuary.
और उनका जो शरीर और प्राण जो है वह परमेश्वर की ओर का था।
The heart was cleansed by the blood of Jesus,
यीशु मसीह के लहू के द्वारा उनका दिल जो है धोया हुआ था।
which he shed for us upon the cross.
उन्होंने जो क्रूस पर हमारे लिए दिया है
The people of the way,
और जो मसीह के लोग थे
they talked about God living within the heart.
और उनके अंदर जो परमेश्वर जी रहे थे उसके बारे में शिक्षा देने लगे।
But hold it a second.
लेकिन एक मिनट के लिए आप ध्यान दीजिए,
Did not the Jews believe
क्या यहूदी ने यह नहीं विश्वास किया
that the Lord resided in the temple,
कि परमेश्वर मंदिर के अंदर रहता है, एक पवित्र स्थल में
in the sanctuary, separated from man
जहां पर मनुष्य को अलग किया गया है एक बहुत बड़े वस्त्र के द्वारा?
by this huge veil? Didn't he, didn't they believe this?
क्या उन लोगों ने यह नहीं विश्वास किया?
No one could cross this veil
कोई भी जो है उस वस्त्र को पार करके नहीं जा सकता है, उस पवित्र स्थल में कोई भी नहीं जा सकता है
and enter into the Holy of Holies. No one dared to enter into God's presence
और किसी के अंदर इतना हिम्मत नहीं था कि उस पवित्र स्थल तक वे जाए, यानी एक महान याजक था उसके अलावा।
except the high priest. And, and that too just once a year,
और वह भी जो है एक बार, साल में एक बार होता था,
when he offered atonement
जब वह जो है परमेश्वर के लिए बलिदान चढ़ाने के लिए जाते हैं
for the sin of all Israel.
सभी इस्राएल लोगों के पापों के लिए।
So in the temple, the veil stood,
और उस मंदिर के बीच में बहुत बड़ा सा वस्त्र है,
it stood to separate God from man.
वह परमेश्वर और मनुष्य के बीच में रहता है, वह अलग कर देता है।
This veil was no ordinary veil.
और ये जो बड़ा वस्त्र जो हम कहते हैं ये साधारण नहीं है,
This veil was an enormous structure
और ये जो वस्त्र है बहुत बड़ा है,
and it was measured in cubits.
और ये जो है, अ, क्यूबिक्स में इसका नापा जाता है,
A cubit is 18 inches
और एक क्यूबिट जो है 18 इंच का होता है और, अ, आधा फुट होता है।
or a foot and a half. So the Holy of Holies,
और ये जो पवित्र स्थल है
it was 30 feet long,
वह 30 फीट ज्यादा होता है और 30 फीट की चौड़ाई में होती है और 30 फीट की लंबाई में होती है।
30 feet wide, and 30 feet high. This means that the veil
और ये जो बड़ा वस्त्र जो है
that would have been 30 feet long as well.
और वह भी जो है 30 फीट की चौड़ाई में होती है
And it would have been 30 feet high
और 30 फीट की लंबाई में होती है,
so as to block out the view completely.
ताकि उस क्षेत्र को पूरी तरह से वह ढांप दे।
You know, it was about 4 inches thick.
और उसका जो चौड़ाई है वह 4 इंच का होता है।
No sooner had God rent the veil
और जितना ही जल्दी जो है वह वस्त्र फटा हुआ था और पवित्र स्थल के उस जगह में
of the Holy of Holies, God became accessible to man.
परमेश्वर जो है मनुष्य के साथ बने हुए थे,
Man could enter into God's presence
और ये जो मनुष्य है वह, वह परमेश्वर की उपस्थिति में जा सका था और बहुत ही शक्ति के साथ।
boldly because of the blood that cleanses us.
और क्योंकि, अ, जो परमेश्वर के लहू ने हमको धोया है।
Question is,
अभी प्रश्न यही है,
is the veil still hanging in our hearts today?
क्या आज भी जो है वह वस्त्र हमारे मन में लगा हुआ है?
A thick veil
एक इतना तगड़ा वस्त्र
preventing the Holy Spirit from entering our hearts.
जो हमारे अंदर पवित्र आत्मा को आने नहीं देता है।
Is there a huge wall separating you from God?
क्या इतना बड़ा दीवार है जो परमेश्वर को हमारे अंदर आने नहीं देता है?
What miracle in our lives can actually rend that veil and let Jesus in?
वह क्या अद्भुत कार्य हो सकता है जो परमेश्वर हमारे अंदर आने को दे सकता है?
Dear friends, come to Jesus
मेरे प्रिय दोस्तों, यीशु मसीह के करीब आ जाइए
and ask Him to come into your life.
और बोलिए कि हे प्रभु मेरे अंदर आ जाइए।
Isaiah tells us that God is saying, I'm going to break the bars of iron.
यशायाह में बताया गया है कि परमेश्वर कहते हैं, और मैं उस जो है लोहे के कुंजियों को मैं तोड़ सकता हूं
I'm going to crush the gates of bronze.
और वो जो दीवार है उसे मैं तोड़ सकता हूं।
God is able to break any stronghold in your life
आप लोगों के जीवन में रहने वाले हर एक एक तगड़े कार्यों को, लोहे जैसे चीजों को परमेश्वर तोड़ सकता है
that stands between Him and you.
जो परमेश्वर और आपके बीच में खड़ा हुआ है।
Now we go back to Paul.
और अभी हम पौलुस के पास जाएंगे।
who is frustrated with all these changes,
जो बहुत ही दुखित है और इस उसके जीवन में जो भी परिवर्तन हुआ है उसके कारण,
which is changing his life upside down.
जो उसके जीवन को पूरा उल्टा बना रहा है।
We will look at Acts chapter 8, verse 1.
और अभी हम प्रेरितों की किताब अध्याय आठ वचन एक को देखेंगे।
On that day, a great persecution broke out against the church in Jerusalem.
और उस दिन में और यरूशलेम के बीच में जो कलीसिया थी उसके बीच जो है बहुत बड़ा सताव आया
And all except the apostles
और सभी प्रेरितों को छोड़
were scattered throughout Judea and Samaria.
वे सब जो है यहूदिया और सामरिया के देशों में तीतर बीतर हो गए।
But Saul began to destroy the church,
और वहां पर शाऊल जो है उस हर एक एक कलीसिया को तोड़ रहा है,
going from house to house.
एक एक घर में जाकर
He dragged off both men and women
वहां पर रहने वाले स्त्री और पुरुषों को वह बाहर निकाल रहा है।
and he put them in prison.
हर एक एक स्त्री और पुरुष को वह बंदीगृह में डाल रहा है।
Paul's frustration and fury knew no limits.
और पौलुस का जो क्रोध था उसका कोई सीमा ही नहीं था।
Meanwhile, verse 9 says,
और उसी समय पर और वहां पर वचन नौ में बताया गया है,
Saul was still breathing out murderous threats
और वहां पर जो है साउलुस जो है और लोगों को चकित करना वह चाहता था
against the Lord's disciples.
और परमेश्वर के चेलों के विरुद्ध।
He went to the high priest
और वह महान याजक तक गया
and he asked him for letters to the synagogue in Damascus,
और Damascus में सिनेगाग के विरुद्ध जो है वह काम करने के लिए उसने पत्र मांगा।
so that if he found any there who belonged to the way,
और जो मसीह के लोग हैं उनको अगर वह देखे तो
whether men or women,
चाहे वह स्त्री या पुरुष हो,
he might take them prisoners to Jerusalem.
उन्हें जो है यरूशलेम में वह बंदीगृह में डालने के लिए।
Paul, along with his men, journeyed on to Damascus
और पौलुस और उसके अपने लोगों के साथ Damascus के रास्ते में गया
with a mission to pull out men and women who believed in Jesus.
और जो मसीह के ऊपर विश्वास करने लगे उन सभी लोगों को बाहर निकालने के लिए।
What was his aim?
उसका उद्देश्य क्या था?
To search out children of the way
और जो मसीह के लोग हैं उन्हें ढूंढना है, उनका जीवन को खत्म करना है।
and snuff their lives, lest more and more big people began to share the good news.
और ज्यादा से ज्यादा लोग परमेश्वर के सुसमाचार जो बताना चाहते हैं।
But as he rode,
और जैसे ही वह यात्रा कर रहा था और वह अपने घोड़े पर बैठा
saddled on his horse, speeding towards Damascus,
और Damascus के रास्ते में गया
a bright light shone from heaven
और स्वर्ग से एक बहुत बड़ा सा रोशनी उसके ऊपर चमकने लगी और उसके ऊपर आ पड़ी।
upon him. And a voice came to him
और वहां पर उसने एक आवाज को सुना।
which said, Paul, Paul,
वह आवाज से उसने ये सुना कि पौलुस, पौलुस,
why are you persecuting me?
तुम मुझे क्यों सता रहे हो?
You know, when we look at Acts chapter 26,
और प्रेरितों की किताब अध्याय 26 में हम पढ़ें तो
verses 12 to 18.
वचन 12 से लेकर 18 में लिखा गया है।
I'm going to read this.
मैं अभी ये वचन आप लोगों के लिए पढ़ना चाहती हूँ।
On one of these journeys, I was going to Damascus
और इस यात्रा में जो है मैं जो है damascus को गया
with the authority and commission of the chief priests.
और प्रधान याजक के अधिकार और आज्ञा के पत्र को लेकर, और उस दोपहर के समय और वह राजा,
About noon, King Agrippa, as I was on the road,
और जैसे ही सूर्य की तेज के भीतर वह, वह बढ़ता गया,
I saw a light from heaven,
और मैंने स्वर्ग से एक ज्योति को देखा, और जो जो है सूर्य से ज्यादा चमक रहा था, और वह उसके चमक मेरे ऊपर पड़ने लगे और मेरे लोगों के ऊपर भी पड़ने लगे,
brighter than the sun, blazing around me and upon my companions. And we all fell to the ground.
और हम सभी उस, उसको देखकर हम धरती पर गिर पड़े।
And I heard a voice speaking to me.
और मैंने एक शब्द सुना,
It said, Saul, Saul,
और वह शब्द ये कहता है कि हे शाऊल, हे शाऊल, तू मुझे क्यों सताता है?
why do you persecute me? It is hard for you to kick against the goads.
पैने पर लात मारना तेरे लिए कठिन है।
Then I asked, Who are you, Lord?
मैंने कहा, हे प्रभु, तू कौन है?
And the voice said,
और उस प्रभु की आवाज ने कहा,
I am Jesus who you are persecuting.
मैं यीशु हूं जिसे तू सताता है, परंतु तू उठ, अपने पांवों पर खड़े हो जा,
Now get up, stand on your feet. I have appeared to you to appoint you as a servant
क्योंकि मैंने तुझे इसलिए दर्शन दिया ताकि तुझे उन बातों का भी सेवक और गवाह ठहराऊं,
and as a witness of what you have seen
और जो तूने देखा है उसका तुम एक गवाह बन जाओ,
and what you will see of me.
और तो जो कार्य तुम मेरे बारे में देखने वाले हो।
Hallelujah.
Hallelujah.
What happens when you meet the sovereign Lord?
और जब आप सर्वशक्तिमान से मिलते हो तो क्या होता है?
The one who is seated on the throne.
और जो एक बहुत बड़े सिंहासन के ऊपर बैठा हुआ है, आप लोग कोई भी हो उससे कोई मतलब नहीं है।
It doesn't matter who you are. You may be a young boy like Jeremiah
यिर्मयाह के जैसे आप एक जवान हो सकते हैं,
or a Pharisee like Paul.
नहीं तो पौलुस के समान एक फरीसी हो सकते हैं,
You can be the, like the prince of Egypt, like Moses.
और मिस्र देश में रहने वाले एक राजकुमार मूसा के समान हो सकते हैं।
But when you meet God, when you see Him face to face,
लेकिन जब आप परमेश्वर से मिलते हैं, जब आप जब आप उनसे आमने सामने मिलते हैं,
you dare not raise your voice.
आप अपने आवाज को ज्यादा उठा तो नहीं सकते और आप नीचे भूमि पर गिर जाते हैं,
You fall to the ground because you know that you have met the King of Kings.
क्योंकि आप जानते हैं कि आपका मुलाकात राजाओं के राजाओं से हुआ है।
You may be going to climb the highest mountain
आप जो है बहुत बड़े पर्वत को चढ़ने के लिए जा रहे हो, एक बहुत, एक बहुत बड़े बलिदान करने के लिए।
to make a sacrifice to some god. But when you hear his voice,
लेकिन जब आप उनकी आवाज को सुनते हैं, आप नीचे भूमि पर गिर जाते हैं
you fall to the ground. You change direction altogether
और पूरी तरह से आप लोगों की दिशा जो है बदल जाती है, क्योंकि वह सर्वशक्तिमान है।
because he is sovereign. He has power and authority over your life.
आप लोगों के जीवन के ऊपर उनका अधिकार और सामर्थ्य है।
When you meet him face to face,
जब आप उनसे आमने सामने मिलते हैं,
you will automatically know this.
आप अपने आप में जान लेंगे
All this time,
कि ये सारे समय में हम सोचते हैं
we thought we had authority upon ourselves.
हमें अपने ऊपर ही अधिकार है।
We thought what we did was our own business.
हम सोचते हैं जो हमने किया है वह हमारा ही काम है,
We could do whatever we wanted,
हम जो भी चाहते हैं हम कर सकते हैं।
even if it hurt ourselves
वह हमारे अंदर वह बाधा भी डाले, नहीं तो जो हमारे बीच में है उन लोगों के लिए
or those around us. We had to answer to no one.
हमें किसी को कोई जवाब देने की कोई आवश्यकता नहीं है।
That's what we thought.
और यही हम सोचते रहते हैं।
But then when we meet God face to face,
लेकिन जब हम परमेश्वर से सामने-सामने मिलते हैं,
we recognize His authority upon us
हमारे ऊपर जो उनका अधिकार है हम उसे अच्छी तरह जान लेते हैं और सारे सृष्टियों के ऊपर जो अधिकार है हम जान लेते हैं।
and, and upon all creation. We stand still in His presence
हम उनकी उपस्थिति में बहुत ही स्थिर खड़े हो जाते हैं
and we are submitted to His will.
और उनकी जो इच्छा है उसके अनुसार हम अपने आप को समर्पण कर देते हैं।
My dear friends, is there anyone among us
मेरे प्रिय दोस्तों, क्या हमारे बीच में ऐसे कोई है
who is on the way to Damascus?
जो Damascus की उस रास्ते की ओर जा रहा है
Anyone who is intent on doing what he has decided?
और जो अपने आप में सोचते हैं उसको करने वाले ऐसे कोई हैं क्या
Someone who wants to follow his own desires,
जो अपनी इच्छाओं के अनुसार चलना चाहते हैं?
not concerned about how we might hurt others.
हम दूसरों के बारे में जो सुनते हैं उसके बारे में कोई फिक्र नहीं करने वाले हैं।
But when God stands before you,
लेकिन जब परमेश्वर हमारे सामने आते हैं, हमें तो रुकना ही पड़ेगा और हमें तो ऐसे मुड़ना ही पड़ेगा।
you will have to stop. You will have to turn around. At that very moment, at the just the right time, God can meet you
और उस समय की बात है और उसी सही समय पर परमेश्वर का मुलाकात आपके साथ हो सकता है
and He can turn you around.
और वे आपको पूरी तरह से बदल सकते हैं।
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus says to Saul,
यीशु जो है साउलुस से कहते हैं, साउल से कि क्यों तुम मुझे क्यों सताते हो?
He says, Why are you persecuting me? You know, it appears one of the greatest thoughts of all Christendom
और सभी बातों में से एक बहुत बड़ा सा महान बात माना जाता है
that Christ appears to Paul
कि मसीह जो है पौलुस के लिए दर्शन देते हैं वहां पर, और वे अपने आत्मिक शरीर के साथ
in his spiritual body, but even in and also in his physical body.
और अपने जो है ये, अ, सांसारिक शरीर के साथ भी।
You know, as soon as Paul met him,
और जैसे ही पौलुस का मुलाकात प्रभु से हुआ
he said, I have met Jesus.
और वह कहते हैं कि मेरा मुलाकात परमेश्वर से हुआ, यीशु से हुआ है,
He had never seen Jesus before.
और उसने इससे पहले द मसीह को कभी नहीं देखा है।
But Paul had said,
पौलुस ने वहां कहा,
Look, I have met you, Jesus.
मैंने जो है यीशु से मिला है मैंने।
Paul did not tell Jesus,
पौलुस ने यीशु से ये नहीं कहा,
Look, Jesus, I did not harm you.
हे यीशु मैंने आपको तो नहीं सताया है,
I am only killing your disciples.
मैं तुम्हारे चेलों को मार रहा हूं।
But the moment Jesus told Paul,
लेकिन जैसे ही यीशु ने पौलुस से कहा
Why are you persecuting me?
कि तुम मुझे क्यों सताते हो,
Paul immediately knew that he was, Jesus was talking about the church that he is persecuting.
और पौलुस को उसी समय समझ में आ गया कि ये जो प्रभु यीशु मसीह जो है उनके कलीसिया के बारे में यानी मंदिर के बारे में बोल रहे हैं।
Today, when the church is persecuted,
आज के दिन जब कलीसिया सताव के बीच में जा रही है,
it is like Jesus is being hurt.
वह वैसे है कि परमेश्वर यीशु मसीह सताव के बीच में जा रहे हैं।
Are we faithful to our God?
क्या हम हमारे परमेश्वर के लिए विश्वास योग्य हैं?
Are we faithful to our duties in the church?
हमारे कलीसिया में जो जिम्मेदारियां हमें दी गई है, क्या हम उसमें सही हैं?
Are we loving towards those who are our pastors and those who are around us in the church?
और कलीसिया में जो हमारे सेवक हैं, जो महान लोग हैं, क्या हम उनके आज्ञाकारी बनकर क्या हम उनसे प्रेम करते हैं?
Or do we speak roughly about them?
नहीं तो क्या हम उनके बारे में बहुत ही बुरा बोल रहे हैं?
Are we willing to be like Paul,
क्या हम पौलुस के समान होना चाहते हैं,
who immediately submitted to the Lord?
जिसने उसी समय परमेश्वर के हाथों पर अपने आप को सौंप दिया?
And the next word that Jesus said,
और यीशु मसीह का अगला वाणी है, तुम उठो पौल,
Get up, Paul. I'm going to send you to preach to the Gentiles.
और इन लोगों के बीच में मैं तुम्हें एक सेवक के समान मैं भेजना चाहता हूं।
You know, Paul immediately knew
और पौलुस तुरंत जान गया
this was the King of Kings.
कि ये राजाओं का राजा है,
He was raising his hand against the King of Kings.
और वह इतने दिन तक अपना हाथ उन राजाओं के राजाओं के विरुद्ध उठा रहा था।
In 1 Corinthians 9 and 1,
आप पहला कुरिन्थियों का किताब अध्याय 9 वचन 9 में लिखा गया है,
Paul says,
यहाँ पौलुस कहता है,
Have I not seen Christ?
मैंने क्या मसीह को नहीं देखा?
And upon mentioning the appearances to the twelve, he said,
और वहां पर जो है जो बारहों के लिए उन्होंने दर्शन दिया है, क्या मैंने नहीं देखा है?
He was seen last of all by me.
और वही एक आखिरी जन था जो यीशु को देखने वाला था।
In 1 Corinthians 15 and 8, it says,
और पहला कुरिन्थियों का किताब अध्याय 15 वचन 8 में लिखा गया है, और अनन्या बताता है,
Ananias states that he appeared to Paul in the same way.
और उसी रीति से उसने मुझे दिखाई दिया है।
So Paul had seen Jesus with his own eyes.
पौलुस ने अपनी ही आंखों से प्रभु यीशु को उसने देखा है,
Paul, the Saul of Tarsus,
और पौलुस जो है सौलुस बन गया है।
Today, Jesus is asking us the same question.
और आज के दिन यीशु मसीह आज के दिन हमसे वही प्रश्न पूछते हैं, मेरे प्रिय बच्चों,
My dear child, why are you persecuting me?
आप उस सताव के बीच में क्यों जा रहे हो?
Why are you going in your own way?
आप अपने ही मार्गों में क्यों जा रहे हो?
Don't you know that you're hurting yourself?
क्या आप ये नहीं जानते हो कि तुम अपने आप को ही चोट पहुंचा रहे हो?
You're hurting your parents,
क्या आप अपने माता-पिता को चोट दे रहे हो?
those ch-, the parents who actually brought you up.
और जिन माता-पिता ने आपको इस दुनिया में लेकर आए हैं,
Don't you know that you're hurting your spouse, your wife, or your husband?
क्या आप ये नहीं जानते हैं कि आप अपने ही परिवार के लोगों को, अपने ही पति को, अपनी ही पत्नी को चोट पहुंचा रहे हो?
Why do you do the things that you're doing?
और ये सब काम आप क्यों कर रहे हो?
When you hurt others, you're hurting me.
जब आप दूसरों को चोट पहुंचाते हो तो तुम मुझे चोट पहुंचाते हो।
Jesus says, get up and move.
यीशु मसीह कहते हैं, उठ खड़े हो जाइए और यहां से जाइए
Give up all those things that you did before
और इसके पहले जो कुछ भी आपने किया है उन सभी को छोड़ दीजिए
and come now and serve me.
और अभी मेरे पास आकर मेरी सेवा करो।
Are we ready to do that, my brothers and sisters?
मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, क्या हम ये करने के लिए तैयार हैं?
Are we ready to come to Jesus today?
क्या आज के दिन हम परमेश्वर यीशु मसीह के करीब आना चाहते हैं?
Are we ready to come and give him our whole heart?
हम क्या यीशु मसीह के करीब आकर हमारा पूरा दिल देने के लिए तैयार हैं?
And are we ready to serve him?
नहीं तो क्या आज के दिन हम परमेश्वर की सेवा करने के लिए तैयार हैं?
Come to the Lord now.
और अभी परमेश्वर के करीब आ जाइए।
Shall we pray?
चलिए हम प्रार्थना करेंगे।
Father, we just thank you so much
पिता परमेश्वर, इस समय हम आपको आप हमारे दिल से धन्यवाद देते हैं, क्योंकि प्रभु आप राजाओं के राजा हैं, आप सर्वशक्तिमान परमेश्वर हैं,
because you are the King of Kings. You are sovereign Lord. You are the one who is in heaven.
आप वह परमेश्वर है जो स्वर्ग में है।
We bow down before you.
हम आपके सामने अपना सिर नीचे झुकाते हैं प्रभु।
All authority on earth and heaven is yours.
इस, इस जगत में सारा अधिकार और सामर्थ्य आपके हाथों पर है प्रभु।
We come before you, Jesus,
यीशु प्रभु, हम आपके सामने आते हैं
and we pray that we submit our lives into your hands.
और हमारी प्रार्थना ये है कि हम अपने जीवन को हम आपके हाथों पर सौंपने वाले हैं।
Be with us, Lord Jesus.
प्रभु जी यीशु मसीह, आप हमारे साथ रहिए।
In Jesus' name we pray.
यीशु मसीह के नाम से हम प्रार्थना करते हैं, आमीन।
Amen.